सब्सक्राइब कीजिए Govt Employees News channel को और बेल आइकन को दबाइए हर खबर सबसे पहले देखने के लिए।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel Govt Employees News में। दोस्तों, केंद्रीय कर्मचारियों के द्वारा की जा रही वेतन बढ़ोतरी और फिटमेंट फैक्टर में बढ़ोतरी की मांग के बीच में एक बेहद चौंकाने वाली खबर सामने आई है। और ये जो खबर है वो ये है कि भारत के जो नेता हैं उनकी सैलरी में पिछले सात साल में उनकी जो सैलरी है वो दुगनी हो चुकी है। और जहां एक, एक आम आदमी या फिर एक जो पेंशन भोगी है या फिर एक वेतन, वेतन भोगी है उसकी सैलरी में एक मामूली बढ़ोतरी देखने को मिली है। तो आज एक वेबसाइट की तरफ से ये जानकारी मिली है और उसके अकॉर्डिंग जो जहाँ पर कुछ लोग सैलरी न बढ़ने से परेशान हैं और वहीं कुछ की सैलरी बढ़ती ही जा रही है। सैलरी बढ़ने के मामले में सबसे भाग्यशाली हैं हमारे नेता, जिनका वेतन सात साल में करीब दोगुना हो चुका है। और अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन यानी आईएलओ की इंडिया वेज रिपोर्ट के मुताबिक ये किसी भी अन्य पैसे के मुकाबले अन्य अन्य पैसे के मुकाबले वेतन में हुई सबसे ज़्यादा बढ़ोतरी है। नेशनल सैंपल सर्वे संगठन के आंकड़ों का विश्लेषण करके रिपोर्ट ने बताया है कि नेता, सीनियर ऑफिसर और मैनेजर्स का वास्तविक वेतन लगभग अट्ठानवे फीसदी बढ़ गया है, जबकि प्रोफेशनल्स के वेतन में औसतन लगभग नब्बे फीसदी की बढ़ोतरी देखने को मिली है। और गौरतलब बात यह है कि इनमें से जो, जो ज़्यादातर वेतन है वो बढ़ाने का फैसला वो खुद ही करते हैं, यानी जो वेतन बढ़ाना है, बढ़ाना है, किसका बढ़ाना है, कितना बढ़ाना है, वो सब फैसला हमारे जो नेता हैं, सीनियर ऑफिसर्स और जो मैनेजर्स हैं वही सारे डिसीजन लेते हैं। तो इसकी वजह से सबसे ज़्यादा जो वेतन बढ़ोतरी हुई है वो हायर अप्स और जो नेता लोग हैं उनकी बढ़ोतरी में, यानी उनकी ही सैलरी में ज़्यादा बढ़ोतरी हुई है। और यहाँ पर देखने की बात यह है कि जो मध्यम लोग के, मध्यम वर्ग के जो लोग हैं उनकी सैलरी में लगभग चवालीस फीसदी की वृद्धि देखने को मिली है, जो कि एक निर्णायक भूमिका रखते हैं सरकार के कामकाज में, लेकिन उनकी सैलरी में लगभग चवालीस फीसदी की वृद्धि ही देखने को मिली है। जबकि जो बड़े लोग हैं, नेता लोग हैं या फिर जो हायर अप्स हैं, उनकी सैलरी में लगभग अट्ठानवे फीसदी लगभग यानी कि डबल वृद्धि हुई है। और जो हमारे नेता हैं उनकी सैलरी तो पिछले सात साल में दोगुनी हो चुकी है। तो साथ में रिपोर्ट में ये बताया गया है कि सातवें वेतन आयोग की सिफारिशें लागू होने के कारण केंद्रीय कर्मचारी जो हैं, सरकारी कर्मचारी जो हैं, उनकी वेतन में भी बढ़ोतरी देखने को मिली है, लेकिन ये बढ़ोतरी उतनी नहीं है जितनी जो हमारे नेता हैं और हायर अप्स या फिर जो वरिष्ठ कर्मचारी हैं उनकी सैलरी में देखने को मिली है। तो ये एक बेहद चौंकाने वाली खबर सामने आई है कि लगभग 2004 और 5 से लेकर 2011 और बीस बारह के बीच में वेतन में सिर्फ 3.7 फीसदी की बढ़ोतरी हुई है, जो कि काफ़ी कम है।
तो दोस्तों, इससे जो केंद्रीय कर्मचारियों के संगठन जो हैं, जो न्यूनतम वेतन और फिटमेंट फैक्टर में बढ़ोतरी की मांग कर रहे हैं, वो जायज़ मांग है और उनकी एक जो मांग है, इसको अभी अंतर्राष्ट्रीय संगठन के द्वारा भी यहाँ पर सपोर्ट मिल गया है कि जो अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन है, उसने भी ये बता दिया है कि जो केंद्रीय कर्मचारियों को, जो मध्य वर्ग के या फिर जो निम्न लेवल के कर्मचारी हैं, उनको जो सैलरी मिल रही है वो काफ़ी कम है, क्योंकि एक नेता की सैलरी सात साल में दुगनी हो जाती है, लेकिन एक केंद्रीय कर्मचारी की सैलरी बीस साल में भी दुगनी नहीं होती है। तो दोस्तों, ये एक लेटेस्ट अपडेट थी जिससे हमने आपको बताना उचित समझा। यदि ये खबर आपको अच्छी लगी आपके लिए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें, अपने दोस्तों के साथ में आप इस वीडियो को ज़रूर शेयर करें, जिससे उन तक भी ये खबर पहुंच सके कि जो हमारे नेता हैं या फिर हमारे जो नीति निर्धारक हैं उनकी सैलरी कितनी बढ़ गई है और एक आम आदमी की सैलरी कितनी बढ़ी है, वो भी इसके बारे में जान सकें। और ऐसी ही लेटेस्ट और ऑथेंटिक अपडेट्स को सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। तो आप सभी को एक बार फिर से ये वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।